हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मैं हूं मधु। आज मैं आपके लिए लेके आया हूं सूजी के paratha की रेसिपी जो मैं बहुत इजी तरीके से बनाऊंगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, हमें सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन जरूर टैप कीजिए ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूं तो आपका नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं।
कढ़ाई को गैस पर डाला है मैंने, इसमें ऐड कर देंगे घी और इसमें हम डाल देंगे सूजी और एक दो मिनट हम इसे चला लेंगे। इसका कलर चेंज नहीं करना है, बस रोस्ट कर लेना है हमें हल्का। फिर अब इसमें हम ऐड कर देंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, मिक्स करके चला लेंगे एक मिनट। अब फ्रेंड्स ये हमारा हो चुका है, तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे पानी और अब इसे हमें पूरी तरीके से डो बनने तक लगातार चलाना है। यहाँ पे फ्लेम आप अपने हिसाब से एडजस्ट करें और इसका एक डो फॉर्म में आने दें इसे। आपको इसे लगातार चलाते रहना है। तो आप देख सकते हैं कि अब ये डो फॉर्म में आने लगा है। बस इसी तरीके से लगातार चलाते रहे। आप देख सकते हैं ये बहुत हद तक ड्राई हो गया है। अब ये हमारा हो चुका है। तो अब हम गैस को कर देंगे बंद और इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे हम होने देंगे पूरी तरीके से ठंडा। जब ये ठंडा हो जाएगा तो मैंने यहाँ पे आटा ऐड किया है, आप यहाँ पे मैदा भी ऐड कर सकते हैं। और अब इसका हम मिक्स करके डो बना लेंगे। इसमें पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखेंगे। सूजी से ही ये हो जाता है। एक बड़ी लोई लेंगे, अब इसे हम बेल लेंगे। इसमें हम ऐड करेंगे घी, अच्छे से फैला देंगे। अब इसमें मैंने चिली फ्लेक्स यूज़ किया है, आपके पास नहीं है तो मिर्ची का पाउडर भी आप यहाँ पे स्प्रिंकल कर सकते हैं। और मैं सूजी में हमने पहले से ही नमक ऐड करके रखा है। और यहाँ पे अब हम धनिया का पत्ता थोड़ा डाल देंगे और इसे हम रोल कर लेंगे। फ्रेंड, आप अपने तरीके से भी आप इसे शेप दे सकते हैं, आपको जो पसंद है आप वो दे सकते हैं। बीच में मैंने इसमें कट लगा दिया है और इसे हम थोड़ा दबा करके लंबा कर लेंगे। अगर ये थोड़ा फट भी जाए तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप इसे दबाएंगे तो ये सेट भी हो जाता है। और अब हम इसे ऊपर से और आटा डालेंगे दोनों तरफ और हम इसे बेल लेंगे। हल्का मोटा ही आपको बेलना है। अब ये हो चुका है, हल्का मोटा ही रखें। और यहाँ पे तवे को मैंने पहले से ही गर्म होने के लिए डाल दिया था, उसमें हम ट्रांसफ़र कर देंगे। दोनों तरफ से रेड होने तक इसे सेक लेंगे और ऊपर से हम इसमें लगाएंगे घी।
और हल्का हल्का रेड होने देंगे दोनों तरफ से। फ्रेंड्स, इस पराठे के साथ आपको कोई भी चीज़ अलग से बनाने की ज़रूरत नहीं है। आप इस, इसे अचार के साथ, दही के साथ या किसी भी चटनी के साथ खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी होता है। तो मैंने दोनों तरफ से इसे अच्छे से सेक लिया है रेड होने तक। अब ये सर्व करने के लिए रेडी है। तो उम्मीद करती हूँ ये तरीका आपको पसंद आया होगा। रेसिपी को ज़रूर बनाइए और हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।